संसद की सुरक्षा में सेंध लगाने वाले आरोपियों की तफ्तीश में रोज नए खुलासे हो रहे हैं। दिल्ली पुलिस की स्पेशल टीम 3 आरोपियों के घर जाकर सबूतों की तलाश कर रही है। पुलिस को शक है कि आरोपी किसी गहरे राज पर अभी भी पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि इस बीच एक सातवें आरोपी की तरफ भी जांच की रडार घूम गई है।
सभा की कार्रवाई 2 बजे तक के लिए स्थगित की जाए।
संसद कांड की जांच तेजी से आगे बढ़ रही है। पुलिस हर एंगल खंगाल रही है और हर उस शख्स तक पहुंच रही है जिससे इस साजिश का पूरा और पक्का खुलासा हो जाए। 6 आरोपी दिल्ली पुलिस की रिमांड में हैं, जिनके करीबियों से भी गहरी तफ्तीश हो रही है। 3 आरोपियों के घर तक पुलिस की टीम पहुंच चुकी है। पुलिस आरोपियों के परिवार वालों से बात कर वारदात को अंजाम देने के पीछे की ठोस सबूतों की तलाश कर रही है। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारियों ने लखनऊ में आरोपी sagar sharma, हरियाणा में जींद के आरोपी नीलम आजाद और महाराष्ट्र के लातूर में आरोपी अमोल शिंदे के परिवारजनों से पूछताछ की है। आरोपियों के परिवार वालों से दिल्ली पुलिस की अलग अलग टीम तफ्तीश कर रही है। लखनऊ में दिल्ली पुलिस की एक टीम ने आरोपी sagar sharma के घर उसके माता पिता और बहन से कई सवाल पूछे हैं। तफ्तीश के दौरान अधिकारियों ने घर के दरवाजे बंद कर दिए और बाहर पुलिस के जवानों का पहरा लगा दिया। लखनऊ में दिल्ली पुलिस जूते की उस दुकान तक पहुंच गई जहां से सागर ने 2 जोड़ी जूते खरीदे थे। सागर ने दुकान से 8 नंबर के 2 जोड़ी जूते खरीदे थे। इन जूतों के सोल में फेर बदल कर उसने दूसरे आरोपी मनोरंजन डीके के साथ मिलकर कलर स्मोक क्रैकर छिपाए थे, जिसे संसद के अंदर स्प्रे कर दोनों ने दहशत फैलाने की कोशिश की थी। पुलिस ने करीब 3 घंटे तक दुकानदार से पूछताछ की और फिर दुकान में लगे सीसीटीवी के डीवीआर को जब्त कर लिया।
दिल्ली पुलिस की टीम दिन में आई थी, 3 घंटे मेरे साथ रही है। उन्होंने पूरी तहकीकात करी है, फोटो दिखाई, हम खुद को पहचानते नहीं थे और उन्होंने उससे अपना बात करी तो उसने बताया कि मैंने 600 रुपये की रेंज का जूता लिया है और लांसर कंपनी का है। तो मैंने जूता जो है बताया कि 699 की रेंज का है, वो 600 का बिकता है। तो वो बता रहे 2 जोड़ी जूते उन्होंने लिए हैं। मैंने कहा बिल्कुल लिए होंगे क्योंकि दुकान है मेरी।
ये सडाना फुटवियर है कोई, उनसे खरीदा है बस सिंपल, कोई भी खरीदता है वो तो। हाँ
वहाँ कुछ पता चला सर कि सिर्फ खरीदा था वहाँ पे?
हाँ जी।
दिल्ली पुलिस की दूसरी टीम ने हरियाणा के जींद में आरोपी नीलम आजाद के घर जाकर संसद कांड के सबूतों को खंगाला है। नीलम जींद के घसो खुर्द की रहने वाली है। पुलिस ने मीडिया से बात करने से इनकार कर दिया, लेकिन जानकारी के मुताबिक नीलम के घर उसके कमरे की भी तलाशी ली गई है।